अगर नीति आयोग की बात करें तो 2030 तक ev industry भारत में लगभग एक करोड़ जॉब पैदा करने वाली है। Electrical Vehicle की ये लहर skilled और unskilled वर्कर के लिए उम्मीद की एक नई किरण लेकर आई है। क्यों? ये बात सुनने में तो बड़ी अच्छी लगी होगी। आखिरकार ये ev है किस चिड़िया का नाम, कैसे और कहां इस ev industry में जॉब हासिल कर सकते हैं, यह सब बताऊंगा मैं इस वीडियो में। मैं कमल शर्मा, आपका होस्ट, दोस्त और बड़ा भाई, जो बताएगा ev सेक्टर और उससे जुड़ी हुई जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में। तो ev industry को Electrical Vehicle बोला जाता है। ये वो वाहन होते हैं जो पेट्रोल और डीजल की बजाय इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक बैटरी से चलते हैं, जैसे ई रिक्शा। ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जो e rickshaw, e scooter, e car और ई बसेस तक बना रही हैं। पेट्रोल और डीजल की बढ़ती हुई महंगाई से और प्रदूषण को देखते हुए ये एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव है। पूरी दुनिया के साथ भारत भी ev की इंडस्ट्री में अब आगे बढ़ रहा है। भारत सरकार का लक्ष्य है कि ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में 2030 तक भारत को तीसरा स्थान प्राप्त कराना है और इसके साथ 100% Electrical Vehicle इस्तेमाल करवाने वाला देश बनाना है। और ये तभी मुमकिन है जब तेजी के साथ Electrical Vehicle बनाने वाली फैक्ट्रियां और उत्पादन क्षेत्र बढ़े। आज के टाइम में बहुत सारी प्राइवेट कंपनियां और सरकारी संस्थाएं इस इंडस्ट्री को कामयाब बनाने में लगी हुई हैं, जिसके चलते हुए EV manufacturing unit, charging station और रिपेयर के लिए ब्लू और grey collar workforce की डिमांड बढ़ती जा रही है। तो सिर्फ ये पर्यावरण के लिए नहीं बल्कि हमारे श्रमिक भाई बहनों के लिए भी बहुत अच्छी पहल है। ev सेक्टर में जॉब पाने के लिए दो ब्रांच या ट्रेड जिनकी डिमांड लगातार बढ़ रही है वो है इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल। पहले ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की उतनी जरूरत नहीं होती थी, पर जब से automobile petrol, diesel engine, motor और बैटरी सिस्टम में बदल रहा है, तब से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड्समैन या इलेक्ट्रीशियन टेक्नीशियन की डिमांड और skilled वर्कर की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ रही है। आइए अब हम ev सेक्टर में जॉब की संभावनाओं की बात करते हैं। सबसे पहले आती है Electrical Vehicle फैक्ट्री, जिसमें ट्रेड वर्कर की बहुत सारी डिमांड रहती है। फैक्ट्री असेंबल लाइन में कंपोनेंट असेंबल करने के लिए ट्रेंड ITI टेक्नीशियंस, Welders, fitters, production worker, tool और डाई वर्कर की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। बैटरी यूनिट्स जैसे विभाग में केमिकल और इलेक्ट्रोकेमिकल ट्रेड में ITI या डिप्लोमा के लोगों की बहुत सख्त जरूरत रहती है। टाटा केमिकल्स, मारुति सुजुकी और हीरो मोटोकॉर्प जैसी कंपनियां इलेक्ट्रिकल व्हीकल में लगने वाली लिथियम इओन बैटरी के उत्पादन का प्लान कर रही हैं। सब कंपोनेंट, मोटर यूनिट और एसिलरी यूनिट में मशीनिस्ट, कंट्रोलर और कंप्यूटर ऑपरेटर की बहुत जरूरत रहती है, जिनको मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में मशीन चलाने के लिए नॉलेज और एक्सपीरियंस दोनों हो। जॉब के लिए आप बहुत सारी कंपनियों में अप्लाई कर सकते हैं। कुछ के नाम मैं आपके साथ साझा करता हूं, जैसे ओला इलेक्ट्रॉनिक्स बैंगलोर में, राजस्थान में Okinawa, Mahindra electrical vehicle Pune और बेंगलोर में, एमजी मोटर्स गुजरात में, अथर एनर्जी बेंगलोर में और अशोक लेलैंड राजस्थान और तमिलनाडु में। दूसरा आता है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में सर्विस, रिपेयर और मेंटेनेंस वर्क, जिसके लिए टेक्नीशियन और रिपेयर वर्क की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। इन वर्कर का काम गाड़ियों की सर्विसिंग, रिपेयरिंग और बैटरी बदलने का काम होता है। कुछ बैटरी इंस्टॉल भी करते हैं। इस काम के लिए skilled इलेक्ट्रिकल रिपेयर वर्कर की जरूरत रहती है, जो बैटरी सिस्टम और इलेक्ट्रिकल सिस्टम की अच्छी खासी जानकारी रखते हों। फिलहाल आप जॉब के लिए इलेक्ट्रिकल व्हीकल बनाने वाली कंपनियों के सर्विस सेंटर में और इसके अलावा हैदराबाद की रेस एनर्जी, बेंगलोर की एमन वोल्टा ऑटोमेटिव और नई दिल्ली की फॉक्स मोटर जैसी कंपनियों में भी अप्लाई कर सकते हैं, जो पेट्रोल कार से ईवी कार में बदलने का काम कर रही हैं। तीसरा और सबसे तेजी के साथ जो काम बढ़ रहा है वो है ईवी चार्जिंग स्टेशन का काम, जिसका पूरे भारत में ये प्लांट लगाने का लक्ष्य है। इसकी मदद से लोग कहीं पर भी अपने इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्ज कर सकेंगे। चार्जिंग स्टेशन बनाने के लिए पावर लाइन वर्कर और इंस्टॉलर, पावर ग्रिड और पावर लाइन में काम करने वालों की डिमांड बहुत रहती है। साथ में कुछ इलेक्ट्रीशियन की भी जरूरत रहती है जो बैटरी बदलने में और मेंटेनेंस करने में काम आ सके। टाटा पावर इस समय हिंदुस्तान के 9 राज्यों में ईवी चार्जिंग स्टेशन लगा चुकी है। और भी कंपनियां हैं जैसे ABB India, Panasonic, Bright Blue Charger जो चार्जिंग स्टेशन लगा रहे हैं।
जिसमें आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये चार्जिंग स्टेशन सिर्फ बड़े शहरों में ही नहीं, छोटे शहरों में भी लगाए जा रहे हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी जॉब पैदा होने वाली है आने वाले समय में। तो आप क्या सोच रहे हैं? यही समय है, अपने आप को कुशल बनाएं और ईवी सेक्टर में जॉब पाने की तैयारी करें, क्योंकि फिलहाल skilled वर्कर की बहुत डिमांड है ईवी सेक्टर में। तो दोस्तों, यही समय है मौका देखकर चौका मारने का अपने कैरियर में, क्योंकि ईवी इंडस्ट्री अपने शुरुआती दौर में है, जिसमें नौकरी पाने का मौका आसानी से मिल सकता है। फ्रेशर्स जो अभी वोकेशनल कोर्स कर रहे हैं या ITI में पढ़ रहे हैं, वो इस समय का पूरा उपयोग कर सकते हैं किसी अप्रेंटिसशिप या प्रोजेक्ट का हिस्सा बनकर, क्योंकि डायरेक्ट इंडस्ट्री एक्सपीरियंस और नॉलेज ही काम आएगा फ्रेशर्स का इन इंडस्ट्री में काम पाने के लिए। एक्सपीरियंस लोग जो इंडस्ट्री में काफी सालों से काम कर रहे हैं, उनके लिए भी मौका है एक नया कैरियर पाथ बनाने का। इंडस्ट्री में अगर देखा जाए तो एक्सपीरियंस लोगों की बहुत ज्यादा डिमांड है, क्योंकि वो अपने साथ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का अनुभव और जानकारी साथ लेकर आते हैं। जरूरत है तो थोड़ा अपस्किलिंग करने की, नए दौर के हिसाब से ढलने की, अपनी स्किल को अपग्रेड करें और ईवी सेक्टर में जॉब हासिल करने के काबिल बने। और ज्यादा जानकारी हासिल करने के लिए कमेंट सेक्शन में जाइए और अपना सवाल लिखिए, हमसे सवाल पूछिए। हम अगले एपिसोड में आपके सवालों के जवाब देंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हमें भी तो मोटिवेशन मिले और आगे और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का। अब मैं आपसे विदा लेता हूं और मिलेंगे हम अगले वीडियो में। नमस्कार।
श्रमिन जॉब ऐप पर आप जैसे डेढ़ लाख से भी ज्यादा युवा जॉब पा रहे हैं। आज ही श्रमिन जॉब ऐप पर जाएं और अप्लाई करें अपनी पसंदीदा जॉब के लिए बिल्कुल फ्री में।